हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल मस्ट स्टडी Support में। आज के इस वीडियो में हम अलंकार के बारे में पढ़ेंगे। अलंकार से संबंधित जो भी प्रश्न पूछे जाते हैं आपको इस वीडियो में देखने को जरूर मिलेंगे। पूरा वीडियो एंड तक जरूर देखना। चलिए शुरू करते हैं। अलंकार, अलंकार की परिभाषा क्या होती है? काव्य की शोभा बढ़ाने वाले तत्व को क्या कहते हैं? अलंकार कहते हैं। अलंकार का संधि विच्छेद क्या होता है? अलम धनकार। अलम का मतलब होता है आभूषण, और इसमें कौन सी संधि होती है? व्यंजन संधि होती है। अलंकार में कौन सी संधि होती है? व्यंजन संधि होती है। अलंकार के कितने भेद होते हैं? अलंकार के तीन भेद होते हैं, लेकिन दो माने जाते हैं, शब्दालंकार और अर्थालंकार। एक होता है उभयालंकार। शब्दालंकार क्या होता है? जो शब्द के द्वारा पहचाने जाते हैं उन शब्द को क्या कहते हैं? अलंकार। और जो अर्थ के द्वारा पहचाने जाते हैं उनको अर्थालंकार कहते हैं। ठीक है, अब अर्थालंकार के अंतर्गत भी बहुत सारे आते हैं अलंकार, उसमें जो इंपॉर्टेंट है उनको देख लीजिए आप। अर्थालंकार के अंतर्गत आता है उपमा अलंकार। उपमा अलंकार को देख लीजिए बिल्कुल शॉर्ट तरीके से। जब पंक्ति में योजक चिन्ह आए तथा शब्द सा सी से सरिस आए तो उपमा अलंकार होगा। जब पंक्ति में योजक चिन्ह आए और उसके साथ कौन से शब्द आए? सा सी से सरिस आए, तो वहां पर कौन सा अलंकार होगा? उपमा अलंकार होगा। उदाहरण देख लीजिए, जैसे मुख चंद्रमा सा सुंदर है, तो देख लीजिए इसमें योजक भी लगा है और कौन से शब्द हैं? सा सी से में से एक है। देखो मुख चंद्रमा सा सुंदर है, तो योजक चिन्ह के साथ कौन से शब्द है? सा सी से आए तो कौन सा अलंकार होता है? उपमा अलंकार। दूसरा उदाहरण देख लीजिए, कर कमल सा कोमल है, हाथ कमल सा कोमल है, तो इसमें योजक चिन्ह आया और सा भी आया है। ठीक है, अब तीसरा उदाहरण, पीपर पात सरिस मंडोला। देखिए इसमें कौन सा शब्द आया है? सरिस, तो कौन सा अलंकार होगा? उपमा अलंकार होगा। ठीक है, इसके बाद अर्थालंकार के अंतर्गत ही आता है रूपक अलंकार। जब पंक्ति में केवल योजक चिन्ह आए और शब्द सासी से ना आए तो रूपक अलंकार होगा। ठीक है, उसमें क्या था? उपमा अलंकार में योजक चिन्ह आए और शब्द सासी से आए तो उपमा अलंकार होगा। रूपक अलंकार में क्या होता है? सिर्फ योजक चिन्ह आए और सासी से ना आए तो कौन सा अलंकार होगा? रूपक अलंकार। जैसे मैया मैं तो चंद्र खिलौना ले हूं, तो देखो चंद्र के इधर क्या है? योजक चिन्ह आया है ना, तो इसमें कौन सा अलंकार होगा? रूपक अलंकार। इसमें देखो चरण कमल बंदव हरिराई, इसमें भी योजक चिन्ह आया है। सिर्फ आपको ये देखना योजक चिन्ह है तो रूपक अलंकार होगा, अगर योजक चिन्ह के साथ साथ सा सी से सरिस शब्द है तो उपमा अलंकार होगा। ठीक है, अब आ जाइए उत्प्रेक्षा अलंकार में। यदि पंक्ति में ज्यों त्यों मानो यु मनु जानू जान मनहु जनहु आता है तो वहां पर उत्प्रेक्षा अलंकार होता है। ये शब्द देख लीजिए, ज्यों त्यों मानो यु मनु जनहु जान मनहु जनहु आता है तो वहां पर कौन सा अलंकार होगा? उत्प्रेक्षा अलंकार। ठीक है, तो जैसे उदाहरण देख लीजिए, जनहु वर्षा ऋतु प्रकट बुढ़ाई, देखो इसमें कौन सा शब्द आ गया, जनु। तो आपको इन शब्दों को याद करना चाहिए, ज्यो मानव यु मनु जनु जान मनहु जनहु आता है तो कौन सा अलंकार होता है, उत्प्रेक्षा अलंकार। देखो इसमें क्या आता है, जनु, तो जनु है तो उत्प्रेक्षा अलंकार होगा। अब दूसरा उदाहरण देख लीजिए, नेत्र मानो कमल है, इसमें देखो कौन सा शब्द आ गया, मानो। अब इसमें देखो अगला उदाहरण देख लीजिए, सोहत ओढ़े पीत पट श्याम सलोने गात मनहु नीलमणि शैल पर आतप परयो प्रभात। अब इसमें देखो कौन सा शब्द आ गया, मनहु, ठीक है, तो कौन सा इसमें अलंकार होगा, उत्प्रेक्षा अलंकार। तो इन शब्दों को बस देख लेना, ज्यो मानव यु मनु जनु मनहु जनहु आता है तो उत्प्रेक्षा अलंकार होगा, ठीक है। अब देख लीजिए शब्दालंकार, अर्थ के आधार पर शब्दालंकार के तीन भेद होते हैं। वैसे होते तो बहुत है लेकिन तीन भेद माने जाते हैं, अनुप्रास, यमक और श्लेष। ये इंपॉर्टेंट है, यही पेपर में आते हैं, ठीक है। अब देखो अनुप्रास अलंकार क्या होता है, जहां वर्ण बार बार आए तो वहां पर अनुप्रास अलंकार होता है, ठीक है। जैसे चारु चंद्र की चंचल किरणें खेल रही जल थल में, यहाँ पर कौन सा वर्ण बार बार आया है, चा। वर्ण क्या होता है, जिसको हम तोड़ नहीं सकते, ठीक है, वर्ण चा, चा शब्द क्या, चा वर्ण क्या है, बार बार आया है ना, तो इन पर अनुप्रास अलंकार होगा। दूसरा उदाहरण देख लीजिए, मधुर मधुर मुस्कान मनोहर मनुज वेश का उजियाला, इसमें माँ आया है बार बार, माँ वर्ण बार बार आया है, तो अगर वर्ण बार बार आया तो वहां पर कौन सा अलंकार होगा, अनुप्रास अलंकार। अब देख लीजिए यमक अलंकार, एक ही शब्द एक से अधिक बार आए और अर्थ अनेक हो तो वहां पर कौन सा अलंकार होगा, यमक अलंकार। अनुप्रास अलंकार में क्या था, वर्ण बार बार आ रहा था, इसमें क्या था, एक ही शब्द एक से अधिक बार आए और उसका अर्थ क्या हो, अनेक हो, तो उसमें यमक अलंकार होगा। जैसे कनक कनक ते सौ गुनी मादकता अधिकाय वह खाए बौराय नर या पावे बौराय, इसमें कनक कनक शब्द दो बार आया है और इसके अर्थ क्या है, दोनों बार में अलग है। एक कनक का अर्थ धतूरा, एक कनक का अर्थ है सोना, ठीक है। अगला देख लीजिए अतिशयोक्ति अलंकार। जहां किसी गुण या स्थिति का बढ़ा चढ़ाकर वर्णन किया जाता है वहां अतिशयोक्ति अलंकार होता है, ठीक है। एक बार और जहां किसी गुण या स्थिति का बढ़ा चढ़ाकर वर्णन किया जाए वहां अतिशयोक्ति, बढ़ा चढ़ाकर बोलना किसी के बारे में, वहां पर अतिशयोक्ति अलंकार होगा। जैसे चांदी जैसा रंग है तेरा, सोने जैसे बाल, इसमें देखो कितना बढ़ा चढ़ाकर, चांदी जैसा, किसी का चांदी जैसा रंग होता है क्या, चांदी, और तेरा सोने जैसे बाल, बढ़ा चढ़ाकर किसी के बारे में बोला गया है, ठीक है। अब एक तू ही धनवान है गोरी, बाकी सब कंगाल, ठीक है, इसमें बढ़ा चढ़ाकर किसी की प्रशंसा की गई है, ठीक है, तो इसमें कौन सा अलंकार होगा, अतिशयोक्ति अलंकार होगा। अगला देख लीजिए, इसमें मानवीकरण अलंकार। जब प्राकृतिक वस्तुओं में पेड़ पौधे बादल आदि में मानवीय भावनाओं के होने का वर्णन हो वहां मानवीकरण अलंकार आता है। जब प्राकृतिक वस्तुओं की तुलना किससे की जाए? मानव भावनाओं से की जाए तो वहां पर मानवीकरण अलंकार होगा। जैसे फूल हंसे कलियां मुस्काई। अब देखो फूल कभी हंसता है क्या? तो इसकी तुलना की गई मानवीय भावनाओं से की गई है, इसमें मानवीकरण अलंकार होगा। जिसे बढ़ा चढ़ाकर बोला जाता है उसमें अतिशयोक्ति अलंकार होता है, और जिसपे पेड़ पौधे और बादलों की तुलना या प्राकृतिक वस्तुओं की तुलना मानवीय भावनाओं से की जाती है वहां पर मानवीकरण अलंकार होता है। दूसरा उदाहरण देख लीजिए, सागर के तट पर नाच नाच करती हैं लहरें मधुर गान। ठीक है, लहरें गाना थोड़ी गाती हैं, इसमें तुलना की गई है, ठीक है, मानवीय भावनाओं से। तो प्राकृतिक वस्तु की तुलना अगर मानवीय भावनाओं से की जाती है तो वहां पर मानवीकरण अलंकार होता है। और अंत में देख लीजिए, ये श्लेष अलंकार है। एक शब्द के अनेक अर्थ होते हैं, एक शब्द आता है उसके अनेक अर्थ होते हैं, तो उसमें कौन सा अलंकार होता है? श्लेष अलंकार। उदाहरण देख लीजिए, जैसे रहीमन पानी राखिए, बिन पानी सब सून, पानी गए न उबरे मोती मानुष चून। इसे पानी का पहला अर्थ है मनुष्य के संदर्भ में, जिसका मतलब होता है विनम्रता से। रहीम जी कह रहे हैं कि मनुष्य को हमेशा क्या रहना चाहिए? विनम्र रहना चाहिए। पानी का दूसरा अर्थ आभा, तेज, तेज या चमक से है, जिसके बिना मोती का कोई मूल्य नहीं होता। तो एक ही शब्द के क्या अनेक अर्थ आते हैं, उसमें क्या होता है? श्लेष अलंकार होता है। ठीक है, तो आज का ये चैप्टर यहीं समाप्त होता है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक करिए और चैनल को सब्सक्राइब करिए।